अगर आपको मोटरसाइकिल से लॉन्ग राइड जाना पसंद है तो आपको डेफिनेटली चाहिए होगा एक motorcycle gear. और मैं यहाँ पे गियर मतलब motorcycle down shift up shift करने वाला गियर की बात नहीं कर रहा हूँ, motorcycle riding gear की बात कर रहा हूँ। तो चलिए इस वीडियो में आपको मैं बताना जा रहा हूँ कि आप बजट में कैसे अपने लिए एक अच्छा सेटअप बना सकते हैं motorcycle riding gears की, जो आपको लॉन्ग टूर में भी बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो स्वागत है दोस्तों आपका आ, मेरे इस चैनल में जिसका नाम है BIKERISTIC SK. मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त एस के। अक्सर ये कहा जाता है कि जितने प्राइस का आप मोटरसाइकिल चलाते हो उससे दस उसका जो दस परसेंट हिस्सा है वो आपको riding gears में यूज़ करना चाहिए। अगर मान लीजिए कि अगर आप दो लाख की मोटरसाइकिल चला रहे हैं तो उसका दस परसेंट यानी कि बीस हज़ार रुपये आपको riding gears में इन्वेस्ट करना आइडियली चाहिए। तो मैं यहाँ पे बेसिकली आपको चीपेस्ट जो है riding gear सेटअप के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो मैं अज्यूम कर लेता हूँ कि आपकी जो मोटरसाइकिल की कॉस्ट है अभी वो एक लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास मैं मान के चलता हूँ, जिसका दस परसेंट हो जाता है तेरह हज़ार रुपये। तो उसी के अंडर में आपको जो है आज riding gears बताने जा रहा हूँ। तो riding gear में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सब riding जैकेट हमारा, क्योंकि जो riding जैकेट है वही हमें you know जब हम लॉन्ग टूर्स करते हैं तो जो वेदर है उससे हमें सबसे पहले बचाता है, हार्श विंड से बचाता है, जो सन की रेज है उससे बचाता है, और बारिश में भी अगर वाटरप्रूफ जैकेट है तो वो भी थोड़ा बहुत हमें हेल्प करता है। तो जैकेट अगर आप डिसेंट लेना चाहते हैं तो अराउंड आपको पाँच हज़ार रुपये के आसपास अगर आप खर्च करते हैं तो आप एक डिसेंट जैकेट बाई कर सकते हैं। और जो कुछ जैकेट्स के नाम मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है राइनॉक्स का साइफर जीटी, या फिर आप उसका ले सकते हो हीलियम जी टी टू, जो आपको करीब पाँच साढ़े पाँच हज़ार रुपये के अंदर अंदर आपको ये मिल जाएगा। और इसके साथ ही एक्सर का भी आपको जैकेट देखने को मिलेगा। एक्सर का आपको पता ही है बहुत अच्छा हेलमेट आता है, तो एक्सर का भी आप जैकेट देख सकते हो जिसका नाम है क्रूज टू करके। साथ ही बीबीजी का यानी कि बाइकर ब्रदरहुड का भी आपको जैकेट देखने को मिलता है जिसका नाम है स्पीति, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। और एक कंपनी है टारमैक करके, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं वो भी यूज़ करते हैं ये कंपनी के जैकेट्स, तो उसकी भी आप जैकेट चेकआउट कर सकते हो। सारे जो जैकेट्स वगैरह के जो लिंक जो भी मैं आपको इस riding gears के बारे में बताने जा रहा हूँ उसका जो लिंक है वो सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो वहाँ से भी परचेस कर सकते हो अपने साइज़ के अकॉर्डिंग, या फिर आप ऑफलाइन मार्केट से भी परचेस कर सकते हो। riding जैकेट पर मैंने एक बहुत पहले वीडियो बनाया हुआ था कि किस साइज़ का आपको riding जैकेट ख़रीदना चाहिए, तो वो आपको कहीं ना कहीं यहाँ पे आई बटन पे लिंक उसका आ रहा होगा, वो आप ज़रूर चेकआउट कर लेना। आ, तो वो वहाँ पे आपको कंप्लीट चीज़ें मिल जाएंगी जैकेट के बारे में डिटेल्स। तो riding जैकेट का शॉपिंग जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है, जिसमें हम लोगों ने अराउंड फाइव थाउजेंड रुपये स्पेंड किए हैं। अब इसके बाद आ जाते हैं शूज़ पे, जो कि अगला बहुत इंपॉर्टेंट हमारा riding gear है, क्योंकि जो शूज़ है वही हमें बचाता है जो इंजन का जो हीट रहता है बाइक का उससे, या फिर कह लो कि जो उड़ते हुए पत्थर वगैरह जो आते रहते हैं, पेबल्स वगैरह, वो हमारे पैर में हीट ना करे, तो उससे बहुत हमें बचाता है शूज़। तो इसलिए एक अच्छा शूज़ का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर आप राइडिंग शूज़ प्रॉपर जिसमें अगर लेना चाहते हो तो अराउंड चार से पाँच हज़ार रुपये तक जो है शूज़ आते हैं, जो कि बहुत महंगे हैं।
इसलिए मैं एक सब्सटीट्यूट यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि जो है आर्मी बूट्स हमारा। मैंने जब राइडिंग स्टार्ट की थी तो मैं भी जो आर्मी बूट्स है वो उसी को पहन करके राइड करता था। तो आपको लग रहा होगा कि राइडिंग बूट कहाँ पे मिलेगा। राइडिंग बूट जो है दोस्तों वो बेसिकली आपको किसी भी आर्मी स्टोर में जा करके आप ख़रीद सकते हो, आपके नियर बाय अगर कोई आर्मी स्टोर है, या फिर ऑनलाइन भी आप परचेस कर सकते हो। ऑनलाइन भी बहुत सारे आर्मी स्टोर्स के जो है रिटेल सिविलियंस के लिए भी बहुत सारे अवेलेबल है, तो आप वहाँ से ही परचेस कर सकते हो। तो आर्मी शूज़ का जो प्राइस है वो अराउंड आपको हज़ार से दो हज़ार रुपये के बीच में आपको पड़ जाएगा। मैं कहूँगा कि आप अच्छे क्वालिटी के आर्मी शूज़ लो। और आर्मी शूज़ के साथ एक और चीज़ है कि इसका जो लुक है वो बहुत ही बेहतरीन आपको आता है जब आप पहनते हो, और जो इसका मजबूती है वो भी बहुत ज़बरदस्त रहता है, जिससे आपको एक अलग ही कॉन्फिडेंस आता है राइड करते वक्त। और साथ ही साथ अगर आपको ट्रैकिंग वगैरह भी हल्का फुल्का करना पड़ा तो भी आपको इस इन शूज़ में बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं होगी। तो अब शूज़ का जो है हमने एक अल्टरनेटिव निकाल लिया है राइडिंग शूज़ का, जो कि एक आर्मी बूट है। कुछ जूतों का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। एक बाका बुकी करके कंपनी है, ये शायद आपने शार्क टैंक में देखा होगा, ये लोग आए हुए थे। तो आप उनका भी एक आर्मी बूट आता हुआ आता है अराउंड 2000 के आसपास का, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगे तो आप परचेस कर सकते हो। तो अब आ जाते हैं, बूट्स हो गया हमारा, जैकेट हो गया। अब आ जाते हैं नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट riding gear है, इसके बिना तो मतलब बाइक चलाना ही मुश्किल है। जी हाँ, हेलमेट। तो हेलमेट जो है हमारा वो एक अच्छा होना चाहिए हमारे पास अगर हम लॉन्ग टूर कर रहे हैं तो। तो यहाँ पे मैं आपको तीन कंपनी के नाम बताने जा रहा हूँ जिनके आप helmets चेकआउट कर सकते हो। एक तो हो गया हमारा studds, जो कि बहुत रिलायबल कंपनी है और वन ऑफ द हमको लगता है कि बहुत पुरानी कंपनी है। तो आप इनके जो हेलमेट आते हैं ड्रिफ्टर, थंडर, ट्रूपर, ये सब कुछ कुछ ये लोग लाते रहते हैं। तो इनके जो मॉडल्स है वो आप चेकआउट कर सकते हो। Around two thousand to twenty five hundred के आसपास का आपको ये हेलमेट पड़ेगा। साथ ही साथ Vega एक और कंपनी है जो बहुत ही स्टाइलिश, बहुत ही ज़बरदस्त हेलमेट बनाती है, खासकर यूथ के लिए तो बहुत कूल हेलमेट ये बनाती है। तो इसका एक आता है बोल्ट, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। और एक Steelbird कंपनी है जो बहुत ही one of the reliable company है आ, हमारे इंडियन मार्केट में, हेलमेट इंडस्ट्री में। तो आ, उसका आप एस बी ए सीरीज़ का आप देख सकते हो। S B A twenty one करके भी एक हेलमेट आता था, अभी पता है आता होगा, तो आप वो चेकआउट कर सकते हो। मैं लिंक जो है अमेज़ॉन का वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। तो ये अराउंड जो helmets मैंने बताए, जो कंपनी बताएँ, वो अराउंड 2000 टू 2500 के अंदर अंदर आपको हेलमेट अच्छा मिल जाएगा देखने को। और मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि जो भी आप हेलमेट खरीदो वो फुल फेस हेलमेट खरीदो, क्योंकि जो है कुछ लोग हाफ फेस हेलमेट खरीदते हैं या मॉड्यूलर हेलमेट खरीदते हैं सस्ते में, जो फ्लिप अप हेलमेट रहते हैं। तो वो जो helmets रहते हैं ना बेसिकली वो किसी यूज़ के नहीं है, अगर लॉन्ग टूर में अगर आप जाते हो तो। तो अलग अलग राइडिंग सिचुएशन में जो है फुल फेस हेलमेट आपको जो है अच्छी प्रोटेक्शन देता है। और फुल फेस हेलमेट ही मैं कहूँगा कि आप हमेशा जब भी ख़रीदो तो फुल फेस हेलमेट ही ख़रीदो। safety के लिहाज से ही बहुत बेहतरीन रहता है। अब हमारा हो गया हेलमेट, हमारे पास आ गया जैकेट, हमारे पास अच्छा बूट भी आ गया। अब जो ज़रूरी चीज़ नेक्स्ट है वो है एक अच्छा ग्लव्स। जी हाँ दोस्तों, जब हम राइड करते हैं सिटी हो या फिर लॉन्ग टूर हो तो हमारे हाथों में जब बाइक चलाते हैं तो एक स्ट्रेस पड़ता ही है। तो उसको रिड्यूस करने के लिए जो है एक अच्छा ग्लव्स का होना बहुत ज़रूरी है। तो एक अच्छा ग्लव्स हमें ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा हमें स्पेंड करने की ज़रूरत है इसमें। आ, देखो ग्लव्स जो है वो अलग अलग तरीके का अलग अलग स्टाइल्स का आता है। इस वीडियो में अगर मैं बताना चाहूँ तो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो ग्लव्स जो है बेसिकली आपको फुल गॉन्टलेट, अगर शॉर्ट में बताऊँ तो फुल गॉन्टलेट आता है जो कि आप रेसिंग ग्लव्स भी कह सकते हो। एक मेश वाले ग्लव्स आते हैं जो कि आप बेसिकली सिटी के लिए यूज़ कर सकते हो। और एक सेमी गॉन्टलेट ग्लव्स आते हैं जो कि you know hybrid kind of रहते हैं, जो आप रेसिंग वगैरह के लिए भी यूज़ होता है और सिटी टूर के लिए भी आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूँगा कि आप किसी भी अच्छे कंपनी का मेश वाला ही ग्लव्स खरीद लो। तो आपको क्या होगा कि आप जनरली सिटी में भी उसको यूज़ कर सकते हो और थोड़ा बहुत टूर में भी उसको आप यूज़ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप जो मेश वाला ग्लव्स है उसको आप टूरिंग में यूज़ नहीं कर सकते हो। और मैं यहाँ पे एक और चीज़ आपको रिकमेंड करूँगा कि जो 300, 400, 500 रुपये वाला ग्लव्स रहता है बेसिकली चाइना से जो ये इंपोर्ट किया हुआ, वो सब ग्लव्स आप ना ख़रीदो क्योंकि ये जो है safety के लिहाज से बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और साथ ही जो वैल्यू फॉर मनी है मुझे लगता है कि इन ग्लव्स में नहीं होता है। मैं भी स्टार्टिंग स्टार्टिंग में इसी तरह का ग्लव्स यूज़ कर रहा था। एक बार मेरा क्रैश हुआ और जो पूरा ग्लव्स है फट गया और मुझे नहीं लगता है कि कुछ इसमें safety आपको मिलता है। और उसमें जो प्लास्टिक वगैरह एलिमेंट लगा हुआ रहता है पाम के पास, वो उससे उल्टा मुझे और चोट लग गई थी। तो इसलिए मैं आपको इस तरीके के ग्लव्स इस्तेमाल करने के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। आजकल के मार्केट में बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा ग्लव्स के लिए। बेसिकली जो हमारी मोटरसाइकिल बनाने वाली कंपनी है, जैसे टी वी एस हो गई या रॉयल इनफील्ड है, फिर अलग से जो कंपनी है मोटोटेक जो यही सब riding gears वगैरह बनाती है, वाया टेरा है, तो इन सब सारे कंपनीज़ के आप ग्लव्स जो है चेकआउट कर सकते हो। शॉपिंग लिस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। हमने हेलमेट ले लिया, हमने जैकेट ले लिया, हमने शूज़ ले लिए, हमने ग्लव्स भी ले लिए। और जो फाइनल चीज़ है आप कहोगे कि riding pant, but riding pant जो है ये बहुत महंगा आता है। छः से हज़ार से I guess start होता है इंडियन मार्केट में। तो मुझे नहीं लगता है कि आज तक मैंने कभी राइडिंग पैंट की नीड मुझे ऐसे नहीं लगी कि मुझे राइडिंग पैंट पहन के राइड करना चाहिए। अराउंड मुझे आठ साल नौ साल करीब हो चुके हैं लॉन्ग डिस्टेंस मोटरसाइकिल राइडिंग करते हुए, लेकिन मुझे ऐसा कभी नहीं लगा कि मुझे राइडिंग पैंट्स की ज़रूरत है।
शुरुआत से ही मैं जो है ले नी गार्ड्स का यूज़ कर रहा हूँ। तो नी गार्ड्स में जो है अच्छा आपको सेंस ऑफ़ प्रोटेक्शन भी फील होता है, साथ ही साथ ये कॉस्ट इफ़ेक्टिव भी है। तो नी गार्ड के लिए मैं one of the best knee guard आपको सस्ते में बताना चाहूँगा, जो कि है स्क्वाइको का के एलेवन जो ये गार्ड है, ये मेरे पास भी है, अभी भी मैं खुद इसका यूज़ कर रहा हूँ और लंबे समय से मैं इसको पहन रहा हूँ, कहीं कोई दिक्कत नहीं है और ये आपको एक अच्छा लुक के साथ साथ safety भी प्रोवाइड करता है। तो अब आपका हो गया कंप्लीट set riding gears का। अब इसको पहन करके आप कहीं भी जा सकते हो पूरे इंडिया में, कहीं भी घूम सकते हो बाइक में, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें आप जो है सेफ़ भी रहोगे और साथ ही साथ आपको, आपका जो लुक है वो भी एक अमेजिंग सा लुक आएगा। अगर अभी तक मैंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ टूरिंग वीडियोस भी मैं लाता रहता हूँ बीच बीच में और साथ ही मोटरसाइकिल से रिलेटेड भी इस तरह के वीडियोस मैं लाता रहता हूँ। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सजेशन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर आप riding gear वगैरह आपके फ्रेंड खोज रहे हैं तो इस वीडियो से कहीं ना कहीं उन्हें ज़रूर हेल्प मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए good bye, take care and ride safe.